हेलो एवरीवन, SK DESIGNER में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम आपको ब्यूटीफुल baju design बनाना बताएंगे। आप पूरा वीडियो देखेंगे तो स्टेप बाय स्टेप सीख जाएंगे। चलिए हम शुरू करते हैं। तो अस्तर को चार फोल्ड में रख लेना है, कपड़े को चार फोल्ड में रख लेना है, दोनों बराबर। तो यहाँ पर देख लीजिए, बाजू का लंबाई है चार इंच और चौड़ाई है साढ़े आठ इंच, नीचे का चौड़ाई है साढ़े सात इंच। तो यहाँ पर अस्तर को इस तरीके से बीच में कट कर देना है, अस्तर और कपड़े को दोनों को। तो यहाँ पर कटिंग हो चुका है। अब पिन को निकाल लेना है और इसमें से दो अस्तर और दो मेन कपड़ा दो रख लेना है। ये देख लीजिए इस तरीके से। अब कपड़े के ऊपर अच्छी तरीके से अस्तर को सेट करके पिन लगा लेना है। इससे यह होता है कि आपका उल्टा नहीं होगा। तो यहाँ पर देख लीजिए इस तरीके से हम पिन लगा लेते हैं। तो पिन लग चुका है। एक पार्ट को हम बगल में रख लेंगे और एक पार्ट को अच्छी तरीके से सेट करके सिलाई लगा लेंगे। तो यहाँ पर देख लीजिए सिलाई लग चुका है। धागे को कटिंग कर देना है और एक्स्ट्रा कपड़े को कटिंग करके निकाल देना है। तो यहाँ पर कटिंग हो चुका है। बीच में एक कट लगा लेना है और इसे पलट लेना है। तो यहाँ पर देख लीजिए पलटी हो चुका है और नोखों को अच्छी तरीके से निकाल लेना है। तो यहाँ पर सेट करके सिलाई लगा लेना है जहां से हम पलटी किए हैं। ये देख लीजिए इस तरीके से। तो यहाँ पर सिलाई लग चुका है। धागे को कटिंग कर देना है। अब इसे उल्टा तरफ रख के अस्तर के चारों तरफ से सिलाई लगा लेना है। इससे यह होता है कि आपके बाजू में सुकड़ापन नहीं आएगा और एकदम क्लीन दिखेगा। तो यहाँ पर देख लीजिए सिलाई लग चुका है। एक्स्ट्रा कपड़े को कटिंग करके निकाल देना है। तो यहाँ पर कटिंग हो चुका है। सेम इसी तरीके से दोनों पार्ट को बना लेना है। तो यहाँ पर देख लीजिए हम दोनों पार्ट बना लिए हैं। अब हम design के लिए कपड़ा ले लिए हैं। तो design का चौड़ाई है, design वाला कपड़े का चौड़ाई है दो इंच दो पॉइंट। अब यहाँ पर ज्वाइंट कर लेना है। अब इसे हमें दोनों तरफ से फोल्ड कर लेना है, बीच में एक और फोल्ड करके और यहाँ पर एक सिलाई लगा लेना है। तो देख लीजिए इस तरीके से। तो यहाँ पर देख लीजिए सिलाई लग चुका है। धागे को कटिंग कर देना है। यहाँ पर डबल फोल्ड करके एक्स्ट्रा कपड़े को कटिंग करके निकाल देना है। तो यहाँ पर देख लीजिए हम तीन इंच का एक पीस रखेंगे इस तरीके से। इसे हम डबल फोल्ड कर लिए और एक्स्ट्रा कपड़े को कटिंग करके निकाल दिए हैं। तो यहाँ पर देख लीजिए चार पीस निकल चुका है। अब यहाँ हम मेन कपड़ा ले लिए हैं बाजू का। अब इसमें सेट करके सिलाई लगा लेंगे पैटर्न को रखते हुए। आधा इंच बीच में छोड़ देना है।
ऊपर की तरफ से, बीच में और लास्ट में। तो यहाँ पर देख लीजिए इस तरीके से एक तरफ से हम बैठा लिए, सेम इसी तरीके से हम दूसरी तरफ से बैठा लेंगे। ये देख लीजिए इस तरीके से जितना गैप उसमें दिए हैं सेम उसी तरीके से इसमें भी उतना गैप देना है। तो यहाँ पर देख लीजिए हम बैठा लिए, दोनों तरफ से जॉइंट हो चुका है। अब यहाँ हम इसमें लेस बैठा लेंगे और लेस की दूसरी तरफ से सिलाई लगा लेंगे। तो यहाँ पर सिलाई लग चुका है। सेम इसी तरीके से उस तरफ भी हमें लेस बैठा लेना है। ये देख लीजिए लेस की दूसरी तरफ से सिलाई लगा लेना है। तो सिलाई लग चुका है। एक्स्ट्रा लेस को कटिंग करके निकाल देना है। अब हम मेन लेस ले लिए हैं जो हमारे ब्लाउज में है। तो यहाँ पर अच्छी तरीके से सेट कर लेना है और सेट करके बीच से आपको निशान लगा लेना है कि कितना बड़ा है हमारा लेस है, तो उसी हिसाब से हमें बैठाना है। तो यहाँ पर देख लीजिए इस तरीके से बैठा लेना है अच्छी तरीके से सेट करके। शुरुआत में आधा इंच अंदर की तरफ से फोल्ड करना है और लास्ट में ये देख लीजिए इस तरीके से। अब लेस के चारों तरफ से सिलाई लगा लेना है। तो यहाँ पर देख लीजिए सिलाई लग चुका है और हमारा बाजू कंप्लीट तैयार हो चुका है। ये देख लीजिए अभी इसमें हमें लगाना है सौ बटन। तो यहाँ पर देख लीजिए इस तरीके से हम सौ बटन सुई से टाक लेंगे। अभी हम इस तरह से दिखा दें तो सेम इसी तरीके से हमें एक और बाजू बना लेना है। ये देख लीजिए यहाँ पर इसमें भी हम सौ बटन लगा लेंगे। तो फ्रेंड्स ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर जरूर करें, नए चैनल पर सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you.